हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में local user account कैसे delete करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। इसको delete करने के लिए बहुत सा तरीका है, उनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूँ कैसे आपको करना है। आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में दिख जाएगा account, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा फैमिली एंड अदर user. यदि आपके केस में ये ऑप्शन नहीं दिख रहा है, इसका मतलब आपका user account एडमिनिस्टर नहीं है, local account होगा, एज ए गेस्ट account होगा। इसको चेक करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे user नेम के नीचे आप देख लीजिएगा, यहाँ पे एडमिनिस्टर लिखा होना चाहिए। यदि आपके केस में एडमिनिस्टर यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब आपका account एडमिनिस्टर नहीं है। तो सबसे पहले आपको एडमिनिस्टर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही ये ऑप्शन आपको दिखेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा फैमिली एंड अदर user, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अदर user के नीचे यहाँ पे जितना भी user यहाँ पे क्रिएट हुआ होगा यहाँ पे सारा आपको user दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं मेरे केस में एक एडमिनिस्टर account है और दो गेस्ट account है, यानी local account है, यानी ये दोनों स्टैंडर्ड account है। तो सबसे पहले मैं आपको स्टैंडर्ड account delete करना सिखाता हूँ, इसके बाद मैं आपको एडमिनिस्टर account कैसे delete करते हैं वो भी बताऊंगा। स्टैंडर्ड account delete करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जिस भी account को आप delete करना चाहते हैं उसके आगे यहाँ पे एरो का निशान होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप यहाँ पे चेंज account टाइप करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप account चेंज कर सकते हैं। स्टैंडर्ड user से आप एडमिनिस्टर करना चाहते हैं तो यहाँ से एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं, तो यहाँ से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, कैसे एडमिनिस्टर बनाना है यहाँ से आप बना सकते हैं। अभी मैं आपको बता रहा हूँ इसको कैसे रिमूव करना है। रिमूव करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे रिमूव दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाएगा delete account एंड डाटा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये account delete हो जाएगा। तो पहला तरीका ये हो गया स्टैंडर्ड account को delete करने के लिए। दूसरा तरीका बताता हूँ आपको कैसे delete करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, चलिए मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ। आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है, या नहीं तो आप कहीं से भी कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद इस तरह से कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके केस में इस तरह से नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाएगा user account, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा user account, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा मैनेज अनदर account, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपके केस में जितना भी account क्रिएट हुआ होगा यहाँ पे सारा लिस्ट दिख जाएगा। अब आप जिस भी स्टैंडर्ड account को आप delete करना चाहते हैं उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा delete the account, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा delete फाइल, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद फिर से यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, delete account के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं ये delete हो जाएगा। तो इन दो तरीके से आप स्टैंडर्ड account को delete कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटर account को कैसे delete करते हैं। अब मान लीजिए जिस user account से आप लॉगिन है वो account एडमिनिस्ट्रेटर है, उसको आप delete करना चाहते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके केस में यहाँ पे delete this account का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो इसका मतलब आपके केस में एक ही एडमिनिस्ट्रेटर account या एक ही user account क्रिएट है, इसलिए आपके केस में वहां पे ऑप्शन नहीं आ रहा है। उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, दूसरा account आपको क्रिएट करना पड़ेगा। वो भी मैं आपको बताता हूँ, पहले आपको दिखा देता हूँ। मान लीजिए यदि आप इसको delete करना चाहते हैं, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा delete the account, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाएगा delete फाइल, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप delete account देखेंगे, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो आ जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये delete नहीं हो रहा है, यानी यहाँ पे लिखा आ गया window can not delete account this is current sign in, यानी अभी ये user account साइन इन है इसलिए delete नहीं होगा। तो इसको कैसे delete करना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको क्या कर देना है, ओके करके इसको बाहर आ जाना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से मिनिमाइज कर देना है। मिनिमाइज करने के बाद आपको क्या करना है, ये वाला विंडो ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब मान लीजिए यदि आपके केस में वहां पे delete का ऑप्शन नहीं आ रहा था या नहीं तो delete का ऑप्शन आने के बाद भी फिर भी delete नहीं हो रहा था, इन दोनों केस में जो भी प्रॉब्लम आता है उन केस में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको नया user account क्रिएट करना पड़ेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐड account दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, I don't have के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे वो user नेम टाइप कर लेना है, जो भी आप रखना चाहते हैं वो user नेम यहाँ पे टाइप कर लीजिएगा। यदि आप पासवर्ड रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पासवर्ड सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं ये user account यहाँ पे ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे चेंज account टाइप के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टैंडर्ड user दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेट कर लेना है एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद ये account एडमिनिस्ट्रेटर मोड में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको कीबोर्ड से विंडो एल एक साथ आप प्रेस कीजिएगा। प्रेस करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपके केस में भी यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको सारा user दिख जाएगा। अब आप जो भी user करंट आपने क्रिएट किए हैं जिसको आप रखना चाहते हैं उस user से आपको लॉगिन कर लेना है। अभी आपको मैंने दिखाया यहाँ पे मैंने विक्रम फाइव नाम का user यानी ये वाला user क्रिएट किया है, इसीलिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ऐसे ही आपके केस में जो भी नया user आपने क्रिएट किए थे उसके ऊपर आपको क्लिक करके उस user account से आपको साइन इन करना पड़ेगा। साइन इन करते हैं फर्स्ट टाइम इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे कर लेना है। इसके बाद एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद इस तरह से ये विंडो स्टार्ट हो जाएगा। आप देख रहे हैं ये विंडो स्टार्ट हो चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कंट्रोल पैनल सर्च करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा user account, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे user account के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मैनेज अनदर account दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको सारा user दिख जाएगा। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे ये पहले वाला एडमिनिस्ट्रेटर account था जो delete नहीं हो रहा था। आपको क्या करना है, उस account के ऊपर आपको क्लिक कर देना है जो delete नहीं हो रहा था। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा delete this account, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे delete फाइल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे delete account के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से वार्निंग देगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये यहाँ से delete हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ से ये एडमिनिस्ट्रेटर account delete हो चुका है। तो इस तरह से आप एडमिनिस्ट्रेटर account delete कर सकते हैं। तो एक तो तरीका यह हो गया एडमिनिस्ट्रेटर account को delete करने के लिए। दूसरा तरीका आप सीएमडी कमांड से भी एडमिनिस्ट्रेटर account को delete कर सकते हैं। चलिए मैं आपको दूसरा तरीका से भी बताता हूँ सीएमडी कमांड से कैसे आपको इसको delete करना है। इसके लिए मैं क्या करूँ, सबसे पहले मैं इस user account से लॉगिन कर रहा हूँ। इसके बाद इस user account को delete करूंगा। इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से ये साइन इन कर लेता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके मैं क्या कर रहा हूँ, जिस account को delete नहीं करना है उस account से मैं यहाँ पे साइन इन कर रहा हूँ। आप देख रहे हैं मेरा account यहाँ पे साइन इन हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे user account के ऊपर क्लिक करना है। user account के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आपको आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा मैनेज अनदर account, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ तक आप आ जाइएगा। अब आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करके यहाँ पे सीएमडी टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा कमांड प्रॉम्प्ट, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे वो कमांड टाइप करना है, जैसा मैं टाइप कर रहा हूँ वैसा टाइप कीजिएगा। यहाँ पे आपको टाइप करना है एन ई टी, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद यहाँ पे user U S E R इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद यहाँ पे वो user नेम टाइप करना है जिसको आप delete करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे केस में मैं आपको ये वाला एडमिनिस्ट्रेटर account delete करके दिखाऊंगा। तो इसका user नेम क्या है, यहाँ पे विक्रम फाइव लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जैसा वहाँ पे कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है वैसे ही टाइप करना है, जैसे स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है वैसे ही टाइप करना है, यानी एज ए टी आपको टाइप करना है। तो यहाँ पे आपको user नेम टाइप करना है। आपके केस में जो भी user नेम होगा वो user नेम यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फॉरवर्ड स्लैश टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है delete, इस तरह से टाइप कीजिएगा D E L E T.
या नहीं तो आप इस वीडियो को यहाँ पे आप पॉज कीजिएगा। पॉज करने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिएगा क्या कमांड मैंने टाइप किया है। इस तरह से टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये सक्सेसफुल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। इसके बाद इस तरह से मैसेज आएगा तो रीस्टार्ट एनीवे के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ। कंट्रोल पैनल ओपन करता हूँ, user account के ऊपर आपको जाना है, फिर से user account के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे मैनेज अनदर account के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर account delete हो चुका है। तो इस तरह से आप सीएमडी कमांड के थ्रू भी आप इसको delete कर सकते हैं। तो आपको मैं ये दो तीन तरीका बताया हूँ, इन तरीके से आपको delete करना है। मान लीजिए फिर भी आपके केस में ये delete होने में कोई दिक्कत आता है, कोई प्रॉब्लम आता है, या delete नहीं हो पा रहा है, वैसे हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, फिर भी कोई दिक्कत आता है तो आपको क्या करना है, मैं एक आपको सीएमडी कमांड बताता हूँ, उस कमांड को आप रन करके delete कर सकते हैं। यानी वो कमांड आपको एडमिनिस्ट्रेटर account को डिसेबल करने के लिए होता है, वो कमांड मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सीएमडी टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा सीएमडी कमांड। इसके बाद इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जैसा मैं टाइप कर रहा हूँ वैसे टाइप कर देना है। यहाँ पे आपको एन ई टी टाइप करना है। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है user, इसके बाद स्पेस देना है। इसके बाद एडमिनिस्ट्रेटर इस तरह से टाइप कीजिएगा, एडमिनिस्ट्रेटर टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद यहाँ पे active colon N O no इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। जैसा मैंने टाइप किया वैसा टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये कमांड सक्सेसफुल हो जाएगा। यानी ये कमांड होता है एडमिनिस्ट्रेटर account यदि एक्टिव है तो उसको डिसेबल करने के लिए आता है। उसके बाद उस एडमिनिस्ट्रेटर account को आप delete कर सकते हैं। तो लास्ट में इस कमांड को यूज कीजिएगा। वैसे आपको ये कमांड यूज करने के लिए जरूरत ही नहीं पड़ेगा। जैसा मैंने आपको पहले वाले स्टेप बताया वो स्टेप फॉलो करके आप एडमिनिस्ट्रेटर और स्टैंडर्ड account दोनों account आप delete कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.